अम नमस्षिवाय बगतों सुक्सिम्रिद्धी के लिए वास्तु में कई नियम बताए गए हैं जिनका पालन मकान हो या दुकान हमें अवश्य करना चाहिए यदि आप कोई कारखाना या फैक्टरी का निर्मान करने जा रहे हैं तो वास्तु के नियमों का विशेश ख्याल रखे अन्यता इसकी अन्देखी के कारण आपको तवाम तरह के नुकसान उठाने पड़ सकते हैं फैक्टरी बनाने के बाद आपको उनसे धनलाब हो इसके लिए किन वस्तु नियमों पर थ्यान देना जरूरी है जानने के लिए हम आपको आगे बताते हैं फैक्टरी का निर्मान आर्थिक सिम्रिद्धी के लिए किया जाता है अत्या इसके लिए सिंग मुखी जमीन जिसका आगे का भाग चोड़ा और पीछे की तरफ चलने पस सक्रा होता जाए अध्यन्त लाबदाइक माना गया है फैक्टरी जिस भूखन पर लगाई जाए उसकी बाउंडरी वाला या फिर उसकी चाहर दिवारी पस्चिम एवन दक्षण की दुलना में पूर और उत्तर दिशा की तरफ नीची एवन अपेक्षा के थलकी होनी चाहिए वास्टू सास्तर के अनुसार फैक्टरी की भूमी के पूर उत्तर या उत्तर पूर की और मुखे द्वार रखना चाहिए वहीं छोटा द्वार उत्तर पस्चिम में रखा जाना चाहिए यदि मुखे द्वार पूर में है तो संत्री की कोटी फाटक के दक्षन पूर में होनी चाहिए यदि द्वार उत्तर की ओर है तो संत्री की कोटी फाटक के उत्तर पश्चमी में होनी चाहिए भूकंड का इशान कौन कभी भी कटा हुआ नहीं होना चाहिए वास्तु में इसको अशुब माना गया है और ना ही वह किसी भी तरह की भारी बरकन समान रखा होना चाहिए पानी की विवस्ता जैसे बोरिंग या अंडरग्राउंड टैंक इशान कौन में बनाना लाब दायक रहता है परन्तु ओवरहेड पानी की टंकी सदय निर्तियन कौन में ही रखना उप्योगत है फैक्टरी में उप्योग आने वाले बायले ट्रांसफोर्मर चिमनी जनरेटर बिजलिया टेलिफोन का खंबा बिजली का मिटर गैस या बिजली के चलने वाले कोई भी उपकरन आदी की विवस्ता सदय अगनी की दिशा आगन्या कौन में की जानी चाहिए फैक्टरी की बाउंडरी वाल में एक फिट दूर हटा कर अगन्या वायन कौन में भाग में शोचाले बनाया जा सकता है वाहनों के लिए पार्किंग की विवस्ता उत्तर पच्छी में आगन्या कौन में की जा सकती है फैक्टरी में दक्षिन भाग में भारी मशीन या भारी समान रखा जाना चाहिए उत्री भाग में हलकी मशीन उत्री दिशा में कच्चा और आदा बना हुआ माल और बिखने के लिए तयार माल को व्याग कौन में रखा जाना उप्युक्त होता है प्रांशनिक विभाग में पूर्व या उत्तर दिशा को अच्छा माना गया है मालिक अधिकारी और करमचारी भी काम करते समय पूर्व या उत्तर दिशा की और मुख करके बैठे फैक्टरी स्वामे की पूर्शी के पीछे खिड़की नहीं होनी चाहिए ऐसा होने से माली का आतमिशास कम हो सकता है फैक्टरी के अंदर खुली जंगय में विरिक्ष लगाने से पूर्व ध्यान रखे कि दक्षिन और पच्छी भाग में बड़े विरिक्ष एवं उभूर वया उत्तर में घास का लान एवं छोटे फूल वाले विरिक्ष ही लगाने चाहिए अगर आप इसी प्रकार से रोजाना वास्तुसंबंदी जानकारिया प्राप्त करना चाते हैं तो आप इस चैनल को तुरण सब्सक्राइब कर लीजिए और साथी में नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबा दीजिए और अगर आपकी आज की वीडियो से जुड़ी कोई भी समस्या है तो आप कमेंट शेक्षन में हमसे उसे पूछ सकते हैं